दिखने में अजीब अगरीब लगता है ये समुद्री कीड़ा पहचान को लेकर छिड़ी बहस समुद्र के अंदर या उसके किनारे अक्सर ऐसी रहस्म में जीव मिलती रहती है जिसकी पहचान को लेकर अक्सर बहस छड़ जाती है हाला कि कुछ जीवों की गुत्थी सुलज जाती है तो कुछ अब भी अनसुलजे हैं हाल ही में कैलिफोर्निया के लिए क्यारिलो बीच पर एक तीन किलो का रहस्म जीव दिखा था जिसकी पहचान को लेकर इंटरनेट पर बहस छड़ गई थी एक बार फिर कैलिफोर्निया के सेनमेटो में रॉग पुल्स के पास एक रहस्म मैं समुदरी कीड़ा को देखा गया जिसकी पहचान को लेकर इंटरनेट यूजर्स कंप्यूज है इस तस्वीर को सोशल साइट इंस्टाग्राम पर शेयर किया गया है ऐसा कहा जा रहा है कि यहां एक समुदरी चमच कीड़ा है इसका साइंटिफिक नाम यूरेशीस यूनिसिंकस यूरेशीस यूनिसिंक्टिस है जो चाइनीज पेनिस फिश के नाम से भी जाना जाता है वहीं शेयर होने के बाद इस कीड़े को देखने के बाद इसकी पहचान को लेकर कई यूजर्स कंप्यूज हो गए हैं एक यूजर ने कमेंट गिया कि दिखने में यह कीड़ा सचमुच में लाजवाब है लेकिन इससे पहले मैंने ऐसा कीड़ा कभी नहीं देखा एक अनियर इंस्टाग्राम यूजर का कहना था कि यह पिखला हुआ लावा है इसे तुरंट फेंग देना चाहिए हाला कि इस रहस्म एकिड़े की सच्चाई क्या है इस पर बहस जारी है